Hello and welcome back. आज के इस वीडियो में हम कुछ जबरदस्त जानकारी जानने वाले हैं। बादाम खाने के फायदे। बादाम खाना शरीर के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। बादाम विटामिन ए से भरपूर होते हैं और इसी वजह से रोजाना बादाम खाना काफ़ी सेहतमंद माना जाता है। इसमें विटामिन ए के साथ साथ कैल्शियम, मैग्नीशियम और ओमेगा तीन फैटी एसिड भी होते हैं, जो हमें फिट रखने में कारगर है। बादाम सबसे हेल्दी होते हैं, जो कि भूख पर रोक लगाते हैं और पेट भरा हुआ रखते हैं। इसके साथ आप वजन बढ़ाने पर भी रोक लगाते हैं। ये बात सच है कि भीगे हुए बादाम खाने से दिल हेल्दी रहता है और कोलेस्ट्रॉल से राहत मिलती है और अच्छा कोलेस्ट्रॉल रहता है। दोस्तों, साथ ही हम जान लेते हैं कि बादाम खाने का सही समय क्या है। तो दोस्तों, बादाम को रात को पानी में भीगा कर रखते हैं और सुबह इसका सेवन करें। बादाम मुलायम होने होते हैं, अच्छी तरह शरीर में पाचन की प्रक्रिया आसान हो जाती है, जो फायदेमंद होता है। दोस्तों, बादाम को स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। तो चलिए आज हम आपको बादाम खाने से होने वाले फायदे के बारे में बताते हैं। नंबर वन, बादाम के गुण के कारण इसका सेवन हृदय को स्वस्थ रखने के लिए किया जाता है। एक शोध में भी इस बात की पुष्टि हुई है। दरअसल बादाम का सेवन करने से low density lipo protein cholesterol L D L C को कम कर सकता है। ये कोलेस्ट्रॉल है जो शरीर के लिए हानिकारक है, जो हृदय रोग के जोखिम को बढ़ा सकता है। हानिकारक है जो हृदय रोग के जोखिम को बढ़ा सकता है। नंबर दो, प्रति उम्र के साथ साथ आंखें भी कमजोर होने लगती है। ऐसे में आंखों की कमजोरी दूर करने के लिए बादाम का इस्तेमाल किया जा सकता है। दरअसल बादाम विटामिन डी और जिंक से भरपूर होते हैं। ये पोषक तत्व आंखों से जुड़ी बीमारी एज रिलेटेड मैकुलर डिजनरेशन को दूर रखने का काम कर सकते हैं। होता है जो रेटिना को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी माना जाता है। इसी वजह से कहा जा सकता है कि इसके फायदे आंखों के लिए हो सकते हैं। नंबर तीन, बादाम का सेवन करने से पाचन को बेहतर किया जा सकता है। एक शोध के अनुसार बादाम और बादाम के छिलके में फाइबर और प्रोबायोटिक होते हैं। यह आंख में माइक्रोबायोटा प्रोफाइल और आंतों के बैक्टीरिया की गतिविधियों में सुधार कर सकता है। इसका स्वास्थ्य पर लाभकारी प्रभाव पड़ता है और हानिकारक पदार्थों से रक्षा कर सकता है। इन लाभकारी प्रभाव में से एक पाचन भी है। नंबर चार, हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ बनाए रखने के लिए भी बादाम का सेवन किया जा सकता है। एनसीबीआई द्वारा प्रकाशित शोध से पता चलता है कि हड्डियों को कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। बादाम में ये दोनों पोषक तत्व पाए जाते हैं। डेंसिटी को बेहतर करने के लिए जाना जाता है। ये दोनों पोषक तत्व और अस्थि खनिज घनत्व बढ़ाने वाले प्रभाव हड्डियों की बीमारियों और फ्रैक्चर जैसे ऑस्टियोपोरोसिस के जोखिम को कम करने में मदद कर सकते हैं। इसी वजह से बादाम खाने के ऐसे फायदे में हड्डी स्वास्थ्य को भी गिना जाता है।
नंबर पाँच, बादाम कई तरह के पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जो स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं। इसमें मुख्य रूप से protein, fibre, calcium, iron, zinc, vitamin A और कॉलेज जैसे पोषक तत्व होते हैं। बादाम में इन पोषक तत्वों के अलावा और भी कई पोषक तत्व होते हैं। नंबर छः, बादाम में कई तरह के पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जो सेहत से जुड़ी कई बीमारियों में फायदेमंद होते हैं। इसके अलावा बादाम के रोजाना सेवन से चेहरे की झुर्रियां भी दूर होती है। त्वचा को स्वस्थ रखने में भी बादाम के गुण महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके लिए बादाम के तेल का इस्तेमाल किया जा सकता है। बादाम के तेल में इसके साथ साथ हल्के और स्क्लेरेशन प्रभाव होते हैं। ये रूखी के लिए घरेलू उपचार से त्वचा की रंगत सुधारने में सहायक होते हैं। साथ ही ये त्वचा को जवा बनाए रखने में भी सहायक होता है। नंबर सात, सुबह खाली पेट बादाम का सेवन डायबिटीज के मरीजों के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होता है, क्योंकि बादाम में फाइबर को कार्बोहाइड्रेट और अनसैचुरेटेड फैट्स मौजूद होता है। शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है। नंबर आठ, जिन लोगों को शरीर में एनर्जी की कमी महसूस होती है, उनको सुबह खाली पेट बादाम का सेवन करना चाहिए, क्योंकि बादाम को ऊर्जा का अच्छा स्रोत माना जाता है। इसलिए इसका सेवन करने से शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहती है। नंबर नौ, उम्र बढ़ाने के साथ साथ व्यक्ति की याददाश्त कमजोर होने लगती है, लेकिन अगर आप रोजाना सुबह खाली पेट बादाम का सेवन करते हैं तो ये याददाश्त को बढ़ाने में मददगार साबित होता है। नंबर दस, सुबह खाली पेट बादाम का सेवन हार्ट के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है, क्योंकि बादाम में ओमेगा तीन फैटी एसिड पाया जाता है, जो हार्ट को हेल्दी रखने के साथ ही साथ हार्ट संबंधी बीमारियों के जोखिम को भी कम करने में मददगार साबित है। साथ ही इसका सेवन कोलेस्ट्रॉल के स्तर को भी कम करता है। और लास्ट है नंबर ग्यारह, सुबह खाली पेट बादाम का सेवन रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी मददगार साबित होता है, जिससे आप संक्रमण की चपेट में आने से बचते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। तो आप सुबह में बादाम का सेवन करते हैं कि नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.